स्वागत है दोस्तों Tricks ka adda में फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे जून के Current Affairs को, जिसमें 15 क्वेश्चन आपका रहेगा। इसमें 10 क्वेश्चन आपका रिसेंटली 3 जून का रहेगा और 5 क्वेश्चन जो रहेगा वो आपका पिछले 6 मंथ का रहेगा, जो आपको रिवीजन के लिए दिया गया है। तो सभी लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आपको लिंक के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में बीसीसीआई ने वर्ष 2020 में रोहित शर्मा को किस पुरस्कार के लिए नामित किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी हाल ही में बीसीसीआई ने रोहित शर्मा को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया है, जो कि भारत में खेल के क्षेत्र में सबसे अच्छा पुरस्कार माना जाता है। यह खेल के क्षेत्र में भारत का सबसे अच्छा पुरस्कार है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। और यहाँ पे बात अब आई है बीसीसीआई की, तो ध्यान रखिएगा कि बीसीसीआई का पूरा नाम Board of Control for Cricket in India होता है। इसका जो स्थापना जो हुआ था वो किस वर्ष हुआ, तो 1928 में। इसका मुख्यालय की अगर बात अगर किया जाएगा तो मुंबई में है इसका मुख्यालय। अध्यक्ष की बात अगर किया जाएगा तो अध्यक्ष कौन है, तो सौरव गांगुली अध्यक्ष हैं। सचिव की अगर बात किया जाएगा तो जय शाह है। सीईओ का अगर बात अगर किया जाएगा तब राहुल चौधरी सीईओ हैं। तो ध्यान दीजिएगा, रोहित शर्मा को जो नामित किया गया है वो किस पुरस्कार के लिए नामित किया गया है, तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए। चलिएगा अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए 1 लाख बिस्तर तैयार करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। यानी हाल ही में उत्तर प्रदेश एक तो उत्तर प्रदेश ऐसा राज्य बना है जो 1 लाख बिस्तर तैयार किया है, किस लिए, तो कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए तैयार किया है। अब यहाँ पे आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश हाल ही में ऐसा राज्य बना है जहाँ के सभी जिलों में वेंटिलेटर की सुविधा उपलब्ध है। वेंटिलेटर सुविधा उपलब्ध करवाने वाला यह पहला राज्य बना है और 1 लाख बिस्तर तैयार करने वाला भी पहला राज्य बना है। और हाल ही में वहाँ पे क्या हुआ था, तो जियो कम्युनिटी किचन जो गूगल के त-, से समझौता करके प्रारंभ किया गया था। उसके बाद एक और कल के हम लोग करंट में पढ़े थे कि हर्बल पेड़ विकसित करने का जो योजना बनाया गया है वो कहाँ में, तो उत्तर प्रदेश में ही, जो 800 किलोमीटर तक पता है कि रोड के दोनों तरफ यानी औषधि युक्त वृक्ष लगाया जाएगा। और उसके बाद एक और पढ़े थे कि वर्चुअल अदालत, वर्चुअल अदालत का भी जो प्रारंभ किया गया है वो कहाँ में, तो उत्तर प्रदेश में ही, जिसके तहत वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए केस की सुनवाई किया जाएगा। उसके बाद आप लोग पढ़े थे कि आरोग्य सेतु ऐप को अनिवार्य करने वाला जो राज्य है वो कौन सा है, तो उत्तर प्रदेश ही है। यानी जो हॉट स्पॉट है कोविड नाइन्टीन के कारण वहाँ पे आरोग्य सेतु को अनिवार्य किया गया है। उसके बाद पढ़े थे कि प्रवासी राहत मित्र ऐप जो भी जो लॉन्च किया गया है वो कहाँ में लॉन्च किया गया है, तो उत्तर प्रदेश में ही लॉन्च किया गया है। अब बात उत्तर प्रदेश की आई है तो और ध्यान रखिएगा यहाँ के सीएम कौन है, तो योगी आदित्यनाथ है। यहाँ के अगर बात अगर गवर्नर की अगर चर्चा अगर किया जाएगा तब कौन है, तो आनंदीबेन पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं। तो इतना क्वेश्चन जानकारी मिला, यानी कोविड नाइन्टीन के कारण एक लाख मरीज के लिए बिस्तर तैयार करने वाला जो पहला राज्य बना है वो कौन बना है, तो उत्तर प्रदेश। चलिएगा अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा कि हाल ही में किसने माई लाइफ माई योगा प्रतियोगिता का शुभारंभ किया है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा माई लाइफ माई योगा प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया है। और यह है क्या, ध्यान दीजिएगा कि यह वीडियो के तहत होगा, यानी यह इसमें सभी लोगों को दिया गया है कि जो हार्डली तीन मिनट का वीडियो बना करके उसको देना है, यानी प्रतियोगिता होगा, तीन मिनट का वीडियो का प्रतियोगिता होगा जिसमें आपको योग संबंधी बात बताना है और इसके तहत जो अच्छा होगा उसको क्या किया जाएगा, तो पुरस्कृत किया जाएगा, समझिए। और इसको किया है किसने, यानी इस वर्ष जो प्रारंभ किया गया है, यानी घोषणा किया गया है जो किसको, तो आयुष मंत्रालय और संस्कृति संबंध परिषद ने मिलकर के इसको आयोजन करने की घोषणा किया है। कौन, तो आयुष मंत्रालय और संस्कृति संबंध परिषद ने मिलकर के इसको आयोजन करने की घोषणा किया है। और योग दिवस मनाया जाता है कब, तो इक्कीस जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है, तो इक्कीस जून को मनाया जाता है। तो हाल ही में माई लाइफ माई योगा जो प्रतियोगिता जो प्रारंभ करने का शुभारंभ किया है वो किसने, तो प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में महाराष्ट्र, गुजरात, दादर और नगर हवेली और दमन दीव में जो चक्रवात जो तूफान आया है वह बताइएगा कि कौन है, तो ध्यान दीजिएगा कि कौन है, तो ऑप्शन सी होगा। ध्यान दीजिएगा ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। यानी हाल ही में निसर्ग आया है, क्या है, तो उस तूफान का जो नाम है वो क्या है, तो निसर्ग है। और यह कहाँ आया है, तो आप लोग को पता होना चाहिए कि यह पश्चिमी भारत में आया है, यह पश्चिमी भारत में आया है निसर्ग। और हाल ही में पूर्वी भारत में भी एक चक्रवात आया था, तो पूर्वी भारत में जो चक्रवात आया था उसका नाम क्या था, तो अम्फान था। और अम्फान से जो प्रभावित होने वाला था उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, ये सब प्रभावित हुआ था, जो कि पूर्वी भारत का हिस्सा था। और यह किस चीज़ से, तो यह है पश्चिमी भारत का हिस्सा प्रभावित हुआ है, जिसमें महाराष्ट्र, गुजरात, दादरा नगर हवेली, दमन दीव, ये सब प्रभावित हुआ है। तो किस तूफान से, तो निसर्ग से। तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा कि निसर्ग जो आया है वो कहाँ आया है, तो ध्यान दीजिएगा पश्चिमी भारत में। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में 2 जून को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस के रूप में मनाया है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। ध्यान दीजिएगा, यानी तेलंगाना ने हाल ही में 2 जून को अपना स्थापना दिवस के रूप में मनाया है। अब इसका स्थापना कब हुआ था तो आप लोग को पता होना चाहिए कि 2 जून 2014 को, 2 जून 2014 को तेलंगाना राज्य का क्या हुआ था तो स्थापना हुआ था, एस्टेब्लिश्ड हुआ था। अब यहाँ पे बात आई है कि प्रथम यहाँ का सीएम कौन थे, तो प्रथम सीएम कौन थे तो के चंद्रशेखर राव थे, जो वर्तमान समय में भी वही अभी मुख्यमंत्री है, के चंद्रशेखर राव ही। उसके बाद अगर गवर्नर की अगर बात अगर किया जाएगा तो गवर्नर कौन है तो तमिल साई सुंदरराजन, तमिल साई सुंदरराजन। और तेलंगाना के हाल ही में तेलिया रुमाल को जीआई टैग दिया गया है, तेलिया रुमाल को जीआई टैग दिया गया है तो तेलंगाना को। तो हाल ही में अगर पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अब अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, यूजफुल लग रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने छप्पन नए सीएनजी स्टेशन को देश को समर्पित किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी हाल ही में जो सीएनजी स्टेशन, जो छप्पन सीएनजी स्टेशन को जो दिया गया है वो किसके द्वारा दिया गया है तो पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा दिया गया है। कौन से मंत्री हैं तो पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हैं कौन है तो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, और इनके द्वारा छप्पन नए सीएनजी स्टेशन को देश को समर्पित किया गया है। और यह ग्यारह राज्य केंद्र शासित प्रदेश में यह फैला हुआ है और यह किया, जो देश के लिए समर्पित किया गया है। तो ध्यान रखिएगा सीएनजी का क्या पूरा होता है तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। तो अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में एफएसएसएसआई का नया मुख्य कार्यकारी अधि, जो अधिकारी है वो किसे नियुक्त किया गया है? तो ध्यान रखिएगा यानी सातवां नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन बी होगा, यानी अरुण सिंघल। हाल ही में अरुण सिंघल जी को एफएसएसआई का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। अब एफएसएसआई का पूरा नाम क्या होता है तो ध्यान रखिएगा food safety and standard authority of India होता है। क्या होता है तो ध्यान रखिएगा क्या पूरा नाम। अब इसका अगर मान लिया जाए कि स्थापना की अगर बात अगर किया जाएगा कि स्थापना कब हुआ था तो ध्यान रखिएगा स्थापना 2011 में हुआ है। इसका अगर हेडक्वार्टर्स की अगर बात अगर किया जाएगा कि हेडक्वार्टर्स कहाँ में है तो नई दिल्ली में है। इसका अभी नया अधिकारी जो चुना गया वो अरुण सिंघल जी को चुना गया है। तो ध्यान रखिएगा एफएसएसआई का जो चुना गया अरुण सिंघल जी को चुना गया। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाला जो पुरुष एथलीट बना है वो कौन बना है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए रोजर फेडरर। ध्यान दीजिएगा रोजर फेडरर हाल ही में सबसे अधिक कमाई करने वाला एथलीट बना है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए है। और यह जो इसका जो दिया गया है यानी जो पैसा दिया गया वो कितना इसका अनुमान लगाया कि एक सौ छः दशमलव तीन मिलियन डॉलर के साथ यह प्रथम स्थान पे है। ध्यान दीजिएगा एक सौ छः दशमलव तीन मिलियन डॉलर के साथ यह प्रथम स्थान पे है। तो इसमें विराट कोहली भी है जो भारत के खिलाड़ी है। तो विराट कोहली को जो रैंक है वो कितना है तो छियासठ स्थान है। यह पहले पिछले वर्ष जो किया गया था यह हंड्रेड स्थान पे थे, लेकिन इस वर्ष घट करके आए हैं छियासठ में स्थान पे। तो ध्यान रखिएगा इसका ऑप्शन क्या होगा? तो विराट कोहली। और दूसरे स्थान पे अगर बात अगर किया जाएगा तो दूसरे स्थान पे क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं जो दूसरे स्थान पे हैं। तो सबसे अधिक कमाई करने वाला जो कौन है? तो रोजर फेडरर है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सी एम आई ई की रिपोर्ट के मुताबिक इकतीस मई को खत्म हुए सप्ताह में बेरोजगारी दर भारत का कितना पहुंच गया है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। यानी बेरोजगारी दर जो हाल ही में जो सी एम आई ई की रिपोर्ट के अनुसार जो दिया गया है वो कितना है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, यानी तेईस दशमलव चार आठ परसेंट बेरोजगारी दर हो गया है। अब ध्यान दीजिएगा कि सी एम आई है क्या, तो ध्यान दीजिएगा कि centre for monitoring of economy क्या है, तो centre for monitoring India economy है। ध्यान दीजिएगा। अब ये जो संस्था है वो क्या करता है, तो बेरोजगारी के आंकड़ा निकालता है। ये जो है सरकारी नहीं है, ध्यान दीजिएगा। भारत में जो बेरोजगारी के आंकड़े जारी करने का है किसको है, तो ध्यान रखिएगा यानी एन एस एस ओ का है। किसका है? एन एस एस ओ का बेरोजगारी संबंधी आंकड़े जारी करने का, यानी सरकारी जो आंकड़ा जारी करता है वो कौन करता है, तो एन एस एस ओ करता है। लेकिन वर्तमान समय में जो सी एम आई है इसका भी डाटा को प्रस्तुत किया जाता है अधिक जगह से, इस वजह से इसको भी कुछ माना जाता है, इस वजह से इसका भी रिपोर्ट को हम लोग याद रखेंगे। तो अगला क्वेश्चन है कि यूएसए में पुलिस प्रताड़ना से किस अश्वेत के मौत के बाद शहरों में प्रदर्शन हो रहा है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। ध्यान दीजिएगा ऑप्शन ए, यानी जॉर्ज फ्लॉयड के मृत्यु के बाद वहां पे क्या हो रहा है, तो शहरों में अधिक प्रदर्शन हो रहा है। वह क्या थे, तो एक अश्वेत व्यक्ति थे, और वह क्या था, तो आप लोग को पता होना चाहिए कि यह नकली नोट का कारोबारी था, जिसको हाल ही में कुछ समय पहले पुलिस पकड़ा था और उसको पुलिस पर यानी पुलिस के जो कस्टडी होता है, कस्टडी में मौत होने के बाद जो वहाँ के लोग हैं वो क्या किए, तो सड़कों पर उतर करके विरोध अधिक कर रहे हैं। इस वजह से डोनाल्ड ट्रंप को बंकर में शरण लेना पड़ा है और अपने लोगों के, के प्रति क्या किया गया, तो वहाँ पे पुलिस का भी प्रयोग किया जा रहा है, बलपूर्वक जो लोगों को शांत करने का प्रयास किया जा रहा है। तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। हाल ही में जॉर्ज फ्लॉयड का जो मृत्यु हुआ है वो कहाँ में, तो अमेरिका में। चलिएगा अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी पुस्तक इमैनुअल मैक्रोन के द्वारा लिखा गया। ध्यान दीजिएगा कि इनमें से कौन सा ऐसा पुस्तक है जो इमैनुअल मैक्रोन के द्वारा लिखा गया, तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ध्यान दीजिएगा यह पिछले आपको छह मंथ का करंट अफेयर दिया जा रहा है। ध्यान दीजिएगा दस नंबर तक आपका रिसेंट 3 जून का था, ये आपका पिछले छह मंथ का करंट अफेयर है, तो इसको आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। ये सब पढ़िएगा तो आपको कभी भी अलग से करंट अफेयर उतना पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, तो इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर होगा रिवॉल्यूशन। रिवॉल्यूशन पुस्तक के लेखक कौन है, तो इमैनुअल मैक्रोन। इमैनुअल मैक्रोन कौन है, तो ध्यान दीजिएगा फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। फ्रांस के राष्ट्रपति कौन है, तो इमैनुअल मैक्रोन है, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे और भी पुस्तक को हम लोग देख लेते हैं। दखमा पुस्तक का अगर लेखक अगर पूछा जाए कि कौन है, तो बेग एहसास है। कौन है, तो बेग एहसास है जो दखमा पुस्तक के लेखक है।
उसके बाद what happened का अगर चर्चा अगर किया है कि what happened का कौन है, तो ध्यान दीजिएगा कि हिलेरी क्लिंटन है जो what happened के लेखक है, और रिवॉल्यूशन के कौन है, तो इमैनुअल मैक्रोन। तो ये सब पुस्तक से और लेखक से कुछ संबंधित क्वेश्चन है, तो इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि चौसठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री किसे चुना गया है, ध्यान रखिएगा, यानी सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री किसे चुना गया, तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ध्यान दीजिएगा, यानी आलिया भट्ट को चौसठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में चुना गया। अब सुरेखा सिकरी ऑप्शन में, तो ध्यान दीजिएगा कि सुरेखा सिकरी को जो चुना गया है सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के रूप में चुना गया, ध्यान दीजिएगा, सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के रूप में सुरेखा सिकरी को चुना गया। श्रीदेवी और हेमा मालिनी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। चौसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो दिया गया वो किसे दिया गया, तो श्रीदेवी और हेमा मालिनी जी को दिया गया है। तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी फिल्म से संबंधित एक क्वेश्चन है। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत ने कुंडलिक मठ का जो पुनर्निर्माण किया है वो किस देश में किया है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी नेपाल। ध्यान दीजिएगा, यानी कुंडलिक मठ का जो भारत जो स्थापना किया है वो किस देश में किया है, तो नेपाल में किया है, ध्यान रखिएगा। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त जो सैन्य अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र है, संयुक्त सैन्य अभ्यास कौन है, बोल्ड कुरुक्षेत्र, जो किस देश के साथ, भारत ने किस देश के साथ किया है, इसमें एक भारत है और, और एक कौन सा देश है, तो ध्यान रखिएगा इसका ऑप्शन सी होगा, ध्यान दीजिएगा, यानी भारत और सिंगापुर के साथ हुआ है बोल्ड कुरुक्षेत्र जो हुआ है भारत और सिंगापुर के साथ इसका सैन्य अभ्यास हुआ है, तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और भी बहुत सारे सैन्य अभ्यास होते रहते हैं, तो उसको आप लोग ध्यान रखिएगा। संप्रीति है जो किसके साथ, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में होता है संप्रीति सैन्य अभ्यास, तो इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिएगा अगला क्वेश्चन है कि ये जो यूरोपियन यूनियन है वो किस वर्ष तक एकल प्लास्टिक के उपयोग को प्रतिबंधित करने के लिए मंजूरी प्रदान की है, तो इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन बी 2021 तक यूरोपियन यूनियन ने बोला है कि प्लास्टिक का जो एकल प्लास्टिक उपयोग है उसको क्या करना है, तो उसको बंद करना है, प्रतिबंधित करना है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ध्यान दीजिएगा। अब यह कल का होमवर्क का क्वेश्चन है, तो इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। कल का एक क्वेश्चन था, यानी वर्ष यानी वर्ष 2019 का मिस वर्ल्ड किसे चुना गया है, तो वर्ष 2019 का जो मिस वर्ल्ड चुना गया वो किसे चुना गया, तो Toni N C. Option A इसका जितने भी स्टूडेंट ऑप्शन लगाए थे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, तो टोनी एन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, यानी इसे मिस वर्ल्ड 2019 का चुना गया था। उसके बाद आपका नीलेसी पिमेंटल है, तो ध्यान दीजिएगा नीलेसी पिमेंटल जो है वो कौन है, तो मिस अर्थ 2019।
उन्नीस थे। उसके बाद जोजिबिनी तुंजी का अगर चर्चा अगर किया जाएगा तो कौन थे? तो यानी यह मिस यूनिवर्स 2019 थे, मिस यूनिवर्स 2019। उसके बाद सुमन राव का अगर चर्चा किया जाएगा तो सुमन राव जो है वो क्या थे? तो आपको पता होना चाहिए कि फेमिना मिस इंडिया 2019 थे। क्या थे? तो फेमिना मिस इंडिया 2019। तो आप सभी लोगों को जितना भी जानकारी क्वेश्चन से रिलेटेड है तो सभी ऑप्शन को आप लोग भी आप लोग भी क्लियर कीजिए कमेंट में जाकर के। तो आज का होमवर्क क्वेश्चन आ रहा है आप लोग के लिए, तो जितना भी इससे रिलेटेड आपको फैक्ट पता हो तो सभी लोग, सभी स्टूडेंट, जितने भी स्टूडेंट हैं सभी लोग जरूर बताइएगा कमेंट में। तो आज का आज का होमवर्क क्वेश्चन है कि वर्तमान में भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्री कौन है, बताइएगा। ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर है तो इसको आप लोग ऑप्शन को ध्यान दीजिएगा। और आप लोग जितने भी स्टूडेंट देखना है तो कमेंट में जा करके इसका आंसर जरूर कमेंट कीजिएगा। और वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।